सूस्वागतम बच्चों, कैसे हो बच्चों, हिंदी विशे के ओनलाइन वर्ग में आपका स्वागत है तो बच्चों, आज हम गिन्ती सिखेंगे जैसे आप बोलते हो ना वान, चू, थ्री, फो उसको इह हिंदी में गिन्ती बोलते है उसमें चो अंक होते है, उसको संख्या बोलते है अंग्रेजी में उसको नमबस कहते है तो बच्चों, चलिए, भागवन में हम क्या देखेंगे? वो देखते है तो देखिए बच्चों, पहली संख्या कौन सी है? एक एक को किस तरह लिखते है? ए और कव अभी देखिए बच्चों, एक की गिंती करनी है तो सामने ये का रखा है? एक किप बॉक्स तो हम इसकी गिंती कैसे करेंगे? एक किप बॉक्स शाप पाज बच्चों अब अगली संख्या कौन सी है? बच्चों, दो दो अंक इस तरह लिखते हैं और दो अक्षरों में द और ओ की मातरा यानि की दो अब देखिए बच्चों, दो की गिंती कैसे करेंगे? ये सामने दो लड़कियों के चितर है तो हम इसकी कैसे गिंती करेंगे? एक, दो इस तरह से ये क्या हुआ? दो लड़किया हमें इस तरह इसकी गिंती करनी है शाब पाज बच्चों अब इसकी अगली संख्या कौन सी है? तीन तीन अंकों को इस तरह लिखते हैं बच्चों और तीन शब्दों में कैसे लिखते है? तो को दूसरी इ की मातरा और न अभी तीन की गिंती कैसे करेंगे बच्चो, दिखिए इसमें तीन स्टार दिखाए दिये है तो हम लोग इसकी गिंती कैसे करेंगे, एक, दो, तीन तो ये कितने स्टार हुए बच्चो, तीन स्टार, ठीक है तो इस तरह हमें इसकी गिंती करनी है शाब पाश बच्चो अब अगली संक्या कौन सी है बच्चो चार चार अंको को इस तरह लिखते हैं और चार शब्तों में च को आकी मातरा और र, चार ठीक है बच्चो अभी हम चार की गिंती कैसे करेंगे तो दिखिए सामने यहाँ 4 चौकॉन है ठीक है तब हम इनकी किंती करते है तो गिंती 1, 2, 3, 4 तो यह कितने चौकॉन हुए 4 तो 4 की गिंती में 4 चौकॉन ठीक है बच्चो शांपाज अब यहाँ अगली संक्या कॉन सी है बच्चो पाच अभी पाच अंको को इस तरह लिखते हैं और पाच शब्दों में प को आकी मातरा उसके उपर चंद्रबेंदू और च पाच अब पाच की गिंती कैसे करेंगे बच्चो देखिए आपके सामने पाच त्रीकुन निकाले गया है अब हम उसकी गिंती करेंगे तो चलो गिंती करते हैं गिंती एक दो ती चार पाच समझ गए बच्चो इस तरह आपको एक एक करके पाच त्रीकुन की गिंती करनी हैं शाबाश बच्चो चो अब हम गिंती में छे नंबर की गिंती करेंगे ठीक हैं तो छे अंको को इस तरह ल और ह, छे, ठीक है बच्चो, तो अब हम इसकी गिंती करते हैं, गिंती करने के लिए आपकी सामने 6 केक के चितर दिये गये है, तो चलिए बच्चो, अब हम इसकी गिंती करेंगे, गिंती, एक, दो, तीन, चार, पाँच, छे, ठीक है बच्चो, तो इस तरह आपको इसकी गिं करनी है very good अब हम साथ संक्या को देखेंगे साथ अंको को इस तरह लिखते हैं और शब्दों में स को आ की मत्रा और त साथ ठीके बच्चो अब साथ संक्या की गिंती कैसे करते हैं तो चलिए देखते हैं आपके सामने साथ फूलों के गुच्छा रखे हुए हैं तो बच्चो अब हम इंकी गिंती करते हैं तो चलो गिंती एक दो तीन चार पांट शेह साथ ठीके बच्चो इस तरह आपको एक एक करके एक से साथ तक कींती करनी हैं समझके बच्चो शाब पाज अब अगली संक्या देखिए आठ आठ अंको को इस तरह लिखते हैं और शब्द में आ और थ आथ ठीके बिच्चो अब 8 संक्या की गिंदी करते है गिंदी करने के लिए आपके सामने 8 हार के दिये गए है तो चलिए बिच्चो अब इसकी गिंदी करना शुरू करते है गिंदी 1,2,3,4,5,6,7,8 आठ ठीके बच्चो इस तरह आपको एक एक करके एक से आठ टक की गिंती करनी है शाप पाश बच्चो अब अगली संख्या देखिए बच्चो नो नो अंक को इस तरह लिखते है और शब्दों में नो को अउ के मातरा नो ठीके बच्चो अब नो संख्या की गिंती करने के लि किंती करेंगे तो चलो शुरुबात करते हैं गिंती एक दो तीन चार पाँच छे साथ आट नो ठीक है बच्चो इस तरह हमने एक से नो तक इंचो कौनों की किंती करनी है उसी तरह आपको भी करनी है ठीक है शाब पास बच्चो अब अगलीज और अंतीम संक्या कौन सी है बच्चो दस अंको को एक और शुन्य को जोड़कर दस लिखते है ठीक है और शब्दों में द और स को जोड़कर दस इस तरह से दस अब दस की गिंती देखते हैं दस की गिंती करने के लिए आपकी सामने दस स्टार दिखाए देंगे ठीक है बच्चो अब एक दस स्टार की हम एक-एक करके गिंती करते हैं तो चलो शुरुवात करते हैं गिंती एक, दो, तीन, चार, पाँच, छै, साथ, आठ, नो, दस ठीक है बच्चो? इस तरह हम को एक-एक करके एक से दस तक उसकी गिंती करनी है ठीक है बच्चो? शाब बाश्ट तो बच्चो, अब हम एक से पाश्टक की संख्या को शब्तों में, हिंदी और अंग्रेजी में कैसे लिखते हैं? वो देखेंगे ठीक है बच्चो? तो पहला कौन सा है? एक, ए और क, अंग्रेजी में इसको वन कहते हैं ठीक है बच्चो? अब दूसरी संख्या कौन सी है? दो दो को ओ की मातरा तो अंग्रेजी में इसको टू नंबर कहते हैं ठीक है? उसी तरह तीन तो को दूसरी इकी मातरा न तीन ठीक है बच्चो? अंग्रेजी में इसको थ्री कहते हैं वेरी गुड अब अगली संक्या देखिए बच्चो चार च को आ की मातरा और र अंग्रेजी में इसको फोर नंबर कहते है ठीके बच्चो अब अंतीम अंक को कौन सा है पाच प को आ की मातरा चंदरबिंदू और च पाच अंग्रेजी में इसको फाइन नंबर कहते है चे च और ह अंग्रेजी में इसको शिक्स नंबर कहते है ठीके बच्चो उसी तरह अगला अंक देखिए साथ स को आ की मातरा और त साथ ठीके बच्चो अंग्रेजी में इसको सेवन नंबर कहते है अब यह अगला नमबर देखिए आठ अंको को शब्दों में आ और ठ अंग्रेजी में इसको इट नमबर कहते है ठीके बच्चो उसी तरह अगला देखिए नो न को अउ की मातरा नो अंग्रेजी में इसको नाइन नमबर कहते है ठीके बच्चो अब अगला नमबर दीखिए बच्चो दस, दस को द और स, दस और अंग्रेजी में इसको टैन नमबर कहते है ठीके बच्चो, शापास बच्चो अब हम अंक और शब्तों को साथ में लिखने का अब्यास करते है चलिए, अब हम लिखेंगे एक, ए और क, एक उसके बाद हम लिखेंगे दो, दो पर दो की मात्रा दो इसके बाद नमबर तीन दो पर ए की मात्रा और न, तीन अब बच्चो आगे नमबर है चार, नमबर चार अब चार कैसे लिखेंगे च पर आकी मात्रा और र, चार उसके बाद नमबर पाच पर आकी मात्रा, चंद्रविंदू और च, नमबर पाच बच्चो अब इसके बाद कौन सा अंका आता है, अंक छे चे, चे को कैसे लिखते है, च और ह, चे अब इसके बाद कौन सा अंका है, अंक साथ अब साथ अंक को कैसे लिखते है, सब पर आकी मात्रा, और त, साथ तो बच्चो इसके बाद अंका आता है, आठ अपनी पाट्टे पुस्तिका में, आठ अंक अलग तरीके से लिखा हुआ है जिस तरीके से सबी बच्चे भी लिखते है, साथ रन तरफ पर आठ इस तरह लिखते है पर हमारी पाट्टे पुस्तिका में, आठ इस तरह भी लिखा हुआ है और आठ अंक को कैसे लिखते है, शब्दों में, अ पर आकी मात्रा, और त, आठ इसके बाद है नो नो को साधारण हम इस तरह लिखते है पर हमारी पाट्टे पुस्तिका में इस तरीके से लिखा हुआ है तो नो को शब्द में कैसे लिखेंगे नो पर अउ की मात्रा नो इसके बाद आखरी अंकर कौन सा है दस दस नमबर एक और शुन्य दस को शब्दों में कैसे लिखना है द और स दस तो बच्चो अब हम हमारी पाट्टे पुस्तिका में जोडिया मिलाए इस प्रश्न को देखते है तो बच्चो यहां हमें दो विभाजी जोडिया नजर आ रही है एक जगह अंको को शब्दों में लिखा हुआ है तो दुसरी जगह अंक दिखाई दे रहे है तो चलिए बच्चो अब हम इन शब्दों को अंको के साथ जोडिया मिलाते है तो पहला शब्द कौन सा है बच्चो पाच हम इस पाच को पाच अंक के साथ मिलाएंगे दूसरा है एक एक को एक के साथ मिलाएंगे तीसरा है दस दस को दस अंक के साथ मिलाएंगे चौता है साथ साथ शब्द को साथ अंक के साथ मिलाएंगे पाचवा है तीन तीन शब्द को तीन अंक के साथ मिलाएंगे तो बच्चो इसी थर आपको आपकी बट्टे पुस्तिका में भी अंक और शब्दों का अभ्यास करना है और उसको पढ़ना और लिखना है धन्यवाद बच्चो फिर मिलेंगे झाल की बवाद रिश्टे ओया है